तो प्रीवियस क्लास में क्वेश्चन हो चुका था, कैसे अमाउंट ऑफ वर्क फाइंड किया था। ये क्वेश्चन ऑलरेडी हम लोग सॉल्व कर चुके थे, देख लो। नेक्स्ट क्वेश्चन ये भी था जिसमें Potential Difference निकालने का तरीका बताया था, ई डॉट ए बी, और यहाँ पर इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू क्या था, देखो एक्स डायरेक्शन में कितना था, 5 न्यूटन पर कूलम। तो इलेक्ट्रिक फील्ड के लिए 5 आई कैप और ए बी, ए बी निकालने का तरीका क्या बताया था, ओ बी माइनस ओ ए, और उसे 5 I cap plus J cap I dot I one, तो 25 वोल्ट निगेटिव आ गया। अब यहाँ पर ये क्वेश्चन है, अब इसमें हम लोगों को Potential Difference निकालना है। देखो ध्यान से, ये दिक्कत है तो समझने की कोशिश करो। यहाँ पे ये यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड को रिप्रेजेंट कर रहा है। यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड का डायरेक्शन जो क्लास में नहीं भी थे थोड़ा सा ब्रीफ कर रहे हैं। ये यूनिफॉर्म फील्ड है, इस यूनिफॉर्म फील्ड का मतलब क्या है, कहीं ना कहीं चार्ज है, इस चार्ज से फील्ड लाइंस पास कर रहे हैं। अब यहां पर ये यूनिफॉर्म फील्ड का डायरेक्शन ये है। अब इस फील्ड डायरेक्शन में कहीं भी किसी पॉइंट पर एक unit positive test charge Q naught है। इस चार्ज पर जो फोर्स लगेगा in the direction of field, obviously यहां पर कोई सोर्स चार्ज है, तो इन दोनों में रिपल्सन हुआ, तो फोर्स ऑफ रिपल्सन का ये डायरेक्शन हो गया क्यू नॉट ई। अब यहां पर अब इस क्यू नॉट चार्ज को कैरी करके यहां ला रहे हैं अगेंस्ट द फील्ड। इसका मतलब ये जो फोर्स लगेगा ड्यू टू एक्सटर्नल, और इसका वैल्यू क्या होता, minus Q naught E, opposite to the, या कह सकते हैं against the force of repulsion. इधर जो अमाउंट ऑफ वर्क, यदि इसी चार्ज को हम ए पॉइंट, ये मान लो सपोज ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट, आप ए टू बी ला रहे हो तो अगेंस्ट द फील्ड ला रहे हो, और बी टू ए जा रहे हो तो along the direction of field जा रहे हो। तो along the direction of field जब अमाउंट ऑफ वर्क होता है तो इसको कहते हैं work done by the electric force, और ये अगेंस्ट होगा तो work done by the external agent. तो एक्सटर्नल एजेंट के लिए डायरेक्शन क्या हो गया, अपोजिट हो गया। यहां तक आ रहा समझ में?
साहिल क्लियर है? अब यहां पर पोटेंशियल डिफरेंस कैसे मेजर करते हैं, इसको मेजर करने का तरीका है, देखो कहां से कहां आ रहे हो, ए टू बी। इसका मतलब final B initial A is equal to amount of work कहां से कहां, A to B. Clear? By external agent. और किस चार्ज को कैरी कर रहे हो, यूनिट पॉजिटिव चार्ज को। अब इलेक्ट्रिक और एक्सटर्नल के बीच क्या रिलेशन है, नेगेटिव, तो माइनस ए टू बी और ये इलेक्ट्रिक हो जाएगा बाई चार्ज क्यू नॉट। यहां तक क्लियर? 100%? जल्दी जल्दी आओ, एकदम ब्रीफ कर रहे हैं, समझो कि पहला क्लास है, एकदम इजीली समझ में आएगा। यहां तक बिल्कुल ठीक है। अब अमाउंट ऑफ वर्क देखो ध्यान से, अमाउंट ऑफ वर्क को हम लोग लिखते हैं by the external agent force into displacement F dot D R. और ये फोर्स किसके लिए भाई, एक्सटर्नल के लिए। एक्सटर्नल का वैल्यू देखो क्या है, minus Q naught E dot D R हो गया। अब ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, ये वैल्यू सब्स्टिट्यूट करो, क्या आएगा रिजल्ट, जल्दी बताओ। Minus Q naught E dot D R. और इंटीग्रेशन का लिमिट कहां से कहां हो रहा है, फ्रॉम ए टू बी। तो ये ए का पोजीशन, बी का पोजीशन, ए टू बी, ठीक। यहां भी lower limit A, upper limit B, divided by क्या आया, Q naught, Q naught Q naught cancel हो गया, तो फाइनली क्या आ गया, minus E dot D R. ये याद रखना, इसका मतलब डिफरेंस इन पोटेंशियल क्या दे रहा है, minus E dot D R. Clear हो गया। अब इसी को हम लोग यूज करेंगे इस प्रॉब्लम में बनाने के लिए। तो ये समझ में आ गया तो कहीं दिक्कत नहीं होगी। इस चीज को दिमाग में रखना कि डिफरेंस इन पोटेंशियल, अब यहां पर आपको ये फॉर्मूला यूज करना है कि difference in potential is equal to minus E dot D R.
यही फॉर्मूला। अब इसको लिखने का वे क्या है, कैसे हम लोग इसको in the direction of field, field के डायरेक्शन में, जैसे V A minus V B, तो ये क्या है फाइनल पोटेंशियल। यदि हम ए और बी को लेंगे तो V B minus V A लिखेंगे तो माइनस ई डॉट मतलब ई डी आर आ जाएगा, D R displacement in the direction of field. लेकिन यदि हम V A minus V B लिखेंगे तो क्या आ जाएगा, ई डी आर आएगा। इस चीज को हमेशा दिमाग में रखोगे। अब यहां पर हम लोग इसी का यूज करेंगे, अब इसी का यूज कर रहे हैं। चलो पहला क्वेश्चन क्या है, बोलो जल्दी से। V A, V A minus V B, कौन सा फॉर्मूला यूज हुआ, ई डी आर। तो ई डी आर का मतलब डिस्प्लेसमेंट, डी लिख दिया। डी कहां से कहां तक, ए से बी तक। तो इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड कितना, ट्वेंटी, और डी का वैल्यू कितना आ गया ए से B, two centimetre, two into ten power minus two, कितना आ गया। और उसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना वोल्ट, नहीं माइनस हटाओ, पावर डेसिमल में बताओ, zero point four, zero point four volt. Clear. चलो सेकेंड पार्ट क्या कहता है, वीबी माइनस वीसी क्या है, वीबी माइनस वीसी कहां जा रहे हो, फील्ड के डायरेक्शन में, लोअर टू हायर। इसका मतलब यहां पर क्या बन गया, E into D. Electric field का मैग्नीट्यूड कितना, ट्वेंटी, सेपरेशन कितना बीसी का, two centimetre, two into ten power minus two, इसका भी आंसर कितना आ गया, जीरो पॉइंट फोर वोल्ट। चलो थर्ड पार्ट क्या है, थर्ड पार्ट को भी सॉल्व करें हम लोग। थर्ड पार्ट बताओ क्या, वीसी माइनस वीए, क्या आएगा VC minus VA, good, minus E into D, excellent. अब इलेक्ट्रिक फील्ड का वैल्यू कितना, ट्वेंटी, सेपरेशन बता दो ए से सी का, four centimetre, four into ten power minus two, कितना आ गया, जीरो पॉइंट एट वोल्ट, एक्सेलेंट। चलो अब आ जाओ वी डी वी सी, डी और सी का पोटेंशियल क्या है, गौर से देखो ध्यान से, साहिल देखो ध्यान से, ये इलेक्ट्रिक फील्ड और ये डिस्प्लेसमेंट, दोनों के बीच का एंगल कितना, तो E dot D R A B cos 90 degree zero. इसका मतलब यहाँ पर वीसी और वीडी का पोटेंशियल इक्वल हो जाएगा जब भी ये परपेंडिकुलर होंगे। इट मींस राइट साइड क्या आ गया? जीरो, तो VD is equal to VC। चलो fifth point, VA minus VD, जल्दी से बताओ। ए डी, ए से डी तो into D, electric field into D, electric field का मैग्नीट्यूड कितना? 20, डिस्प्लेसमेंट कितना? ए से डी, जल्दी बताओ। 4 centimetre, 4 into ten power minus two, zero point eight volt. आ गया समझ में? 100%। अब चेक कर लेते हैं हम लोग अपने आंसर को, क्या आंसर है भाई? देखो सारे आंसर वही है, चेक करो सब लोग, वही आंसर है। अब यहाँ पर ऑर्डर ऑफ बताना है पोटेंशियल का, ए बी सी। सबसे ज्यादा कहाँ पोटेंशियल है चेक करो। सिंपल, हम लोगों ने पढ़ रखा है in the direction of field potential decrease करता है, ए का पोटेंशियल सबसे ज्यादा होगा, फिर बी और सी और डी इक्वल पोटेंशियल है, सेम पोटेंशियल है। समझ में आ गया तुमको? आया समझ में? नहीं, थोड़ा बहुत क्या मतलब इसमें, पिछले क्लास में थी तुम सैटरडे को, गुड, बहुत बढ़िया है। जब मन चाह छुट्टी कर सकते हैं, फंडामेंटल राइट्स है, कुछ ना कुछ काम आ ही जाता है। नहीं इतने आप लोग सामाजिक हैं। हमने क्या कह रखा इन द डायरेक्शन, और, अ, रिकॉर्डेड वीडियो भी नहीं देखा होगा। गुड, बहुत बढ़िया काम किया, एक्सेलेंट अवार्ड मिलेगा, एक्सेलेंट एक्सेलेंट एक्सेलेंट। क्या बताया था कि in the direction of field potential क्या होता है? डिक्रीज करता है। ये तो बहुत पहले पढ़ाया था। तो पोटेंशियल डिक्रीज करता है, तो डिक्रीज कहाँ कर रहा है, कहाँ सबसे कम होगा, बताओ जल्दी से। अरे ऐसे समझ जाओ, यहाँ से फील्ड पैटर्न ड्रॉ हुआ और सबसे लास्ट बेंच पर यस बैठा हुआ है, वहाँ का पोटेंशियल सबसे कम, यहाँ का पोटेंशियल क्या होगा? तो इस फिगर में देखने पे कहाँ का पोटेंशियल ज्यादा होगा? उसके बाद सी और डी, सी और डी दोनों इक्वल है, अभी बताया परपेंडिकुलर है तो पोटेंशियल इक्वल होगा। अरे इसी दुनिया में हो ना, डी और सी दोनों बराबर है। अरे सी और डी परपेंडिकुलर है फील्ड पे, तो सी और डी का पोटेंशियल इक्वल होगा। वो भी नहीं आया समझ में। देखो क्या लिखा हुआ आंसर, न्यूमेरिकल वैल्यू छोड़ दो ना, ये, ये तो होना ही है, ये तो सिखा ही रखा है। आ गया समझ में? चलो नेक्स्ट। ये बहुत ही अच्छा प्रॉब्लम है, बहुत अच्छा प्रॉब्लम। इससे बेहतर प्रॉब्लम पोटेंशियल का, मतलब अभी तक जो हम लोगों ने बनाया उसमें सबसे बेस्ट प्रॉब्लम। ध्यान से, जब भी किसी भी पॉइंट पर सरफेस पर पोटेंशियल निकालना है, मान लो दो चार्ज बॉडी है, तीन चार्ज बॉडी है, और कहता है ए पर पोटेंशियल निकालो, तो ए के ए जो सरफेस बना रहा हो उस पर चार्ज है क्यू, उसका रेडियस आर, उसके नियर बाई कौन है? बी है। इसका मतलब टोटल पोटेंशियल जब ए पर निकलेगा तो पोटेंशियल बाय इटसेल्फ, मतलब ए का अपना potential plus potential due to charge B. Potential at A is numerically equal to the algebraic sum of the potential due to its own charge and the potential due to its neighboring charge. एक तो अपना और एक उसके सराउंडिंग का, और जो डिस्टेंस होगा वो हमेशा सरफेस से सेंटर को ज्वाइन करेगा, सरफेस से सेंटर को ज्वाइन करेगा। दिमाग में बिठाओ, बी पर पोटेंशियल निकालेंगे तो बी का अपना, और फिर ए का जो चार्ज है सरफेस पे वहाँ से बी का सेंटर। ठीक, अब देखो एकदम बहुत इजी लगेगा। ए पर पोटेंशियल निकालना है, एक तो अपना पोटेंशियल मींस क्यू अपने चार्ज के कारण से, दूसरा किसके कारण से? बी के कारण। लिख देते हैं माइनस रूट फाइव क्यू। अब इसका फॉर्मूला क्या आ गया भाई? ड्यू टू पॉइंट चार्ज की तरह बिहेव कर रहा है, के क्यू बाई आर. चलो इसका कितना आ गया? माइनस रूट फाइव क्यू। और डिस्टेंस कहां से लेंगे? सरफेस से, सरफेस से ये डिस्टेंस।
अब ये वैल्यू कितना आर, ये कितना है टू आर, ये वैल्यू कितना बनेगा? अंडर रूट टू आर का होल स्क्वायर प्लस आर का स्क्वायर हो जाएगा। कितना बन गया? रूट फाइव आर। दोनों को सिंप्लीफाई किया तो क्या आ गया आंसर? जीरो। ए का पोटेंशियल मिल गया हंड्रेड परसेंट। चलो अब बी का पोटेंशियल कैसे निकालेंगे? बी अपना चार्ज, अपना चार्ज कितना इसका और दूसरा क्यू वाले का। अब अपने चार्ज के लिए K minus root five Q, distance मतलब रेडियस टू आर के, और इस ध्यान से अब इसका इफेक्टिव डिस्टेंस कौन सा होगा जल्दी से बता दो। ए के सरफेस पे जो चार्ज है वहां से सेंटर, यही ना होगा। ये वैल्यू कितना आएगा जल्दी से बताओ। Root R square plus root R square हो गया तो finally root two R square मतलब रूट टू आर। समझ में आ गया? कितना इजी है, समझ जाओ तो बहुत इजी। अब डिफरेंस इन पोटेंशियल तो V A minus V B, A पर कितना जीरो, और यहां पर वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देंगे, सिंप्लीफाई कर देंगे, two R plus K Q by root two R, simplify कर देना। आ गया समझ में? क्लियर? हंड्रेड परसेंट बोलो, हंड्रेड परसेंट है। चलिए अब आ जाइए नेक्स्ट, ये आपके पीडीएफ में नहीं है, ये क्वेश्चन ऐड किया हमने। अब आ जाए यहां पर relationship between electric field and potential, बहुत इंपॉर्टेंट रिलेशन है, इसको रिलेशनशिप को याद रखना है। कभी-कभी बोर्ड में इसका डेरिवेशन भी पूछ देता है। सिंपली ये हमारा फील्ड रीजन है, बी और ए दो पॉइंट है, बी पर एक चार्ज है और उस चार्ज को क्यू एज्यूम कर रहा है। In the direction of field उस चार्ज को बी से ए तक मूव करा रहे हैं through a displacement dr, move कराया। इस पर एक फोर्स एग्जर्ट होगा in the direction of field, ठीक, और वो फोर्स एग्जर्ट हुआ in the direction of field.
इनिशियली बी पर जो चार्ज था उसका पोजीशन वेक्टर आर वेक्टर, और जहाँ तक वो बी तक गया उसका पोजीशन वेक्टर हो गया आर प्लस डी आर। तो ऑब्वियसली बी टू ए का डिस्टेंस कितना बना? डी आर बन गया। क्लियर? यहाँ तक 100% क्लियर है सबको? कोई कंफ्यूजन नहीं है? आगे बढ़े। Force due to electric field कितना लगा? क्यू नॉट ई लगा। अमाउंट ऑफ वर्क को क्या लिखते हैं? ये लिखते हैं, ठीक। डी डब्ल्यू लिखो तो यहाँ पर लेफ्ट साइड में डी डब्ल्यू, तो इधर इंटीग्रेट करोगे तो अमाउंट ऑफ वर्क डन आ जाएगा नेट। अब यहाँ पर ये वैल्यू एफ डी आर, अब ये क्यू नॉट ई हो गया डॉट डी आर। ये अमाउंट ऑफ वर्क क्या है? बाय द एक्सटर्नल, तो नेगेटिव आ जाएगा ये, ठीक। Amount of work by Q naught minus E dot D R. Amount of work by charge, अभी क्या बताया? डिफरेंस इन पोटेंशियल, तो ये क्या दे देगा? डीवी। तो डीवी इज इक्वल टू क्या बन गया? E dot D R. Electric field और डिस्प्लेसमेंट का डायरेक्शन क्या है? सेम, तो डीवी इज इक्वल टू क्या बन गया? माइनस ई डी आर। तो electric field is equal to क्या बना? Minus dV by D R. It means electric field as potential gradient. Potential gradient समझते हैं? ग्रेडियंट का मीनिंग सिखाया था, क्या होता है? जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ेगा क्वांटिटी घटेगा। टेम्परेचर इन जैसे जैसे डिस्टेंस बढ़ रहा टेम्परेचर फॉल कर रहा तो टेम्परेचर ग्रेडियंट। जैसे जैसे आप मूव कर रहे वेलोसिटी डिक्रीज कर रहा है विद डिस्टेंस तो वेलोसिटी ग्रेडियंट। जैसे जैसे आप फील्ड के डायरेक्शन में जा रहे हो पोटेंशियल डिक्रीज कर रहा है तो पोटेंशियल ग्रेडियंट। समझ में आ गया? इसलिए हम लोग क्या कहते हैं? Electric field as potential gradient.
समझ में आ गया? क्लियर हंड्रेड परसेंट? तो ये रिलेशनशिप आ गया। इसका मतलब dV is equal to minus E dr, ये दिमाग में रखना है। अब इसी को हम लोग कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में भी लिखेंगे, बगैर रिजल्ट देख लेते हैं हम लोग का, यही है। और इसको हमने पोटेंशियल एनर्जी के फॉर्म में लिखा, आप डायरेक्टली डीवी यूज कर लोगे और फाइनली यही आ गया E is equal to minus dV by dr। थोड़ा बहुत चेंज भी करते रहना चाहिए मेथड को। यहां तक आ गया समझ में। अब देखिए इसको हम लोग इस फॉर्म में लिखते हैं, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। dV is equal to minus E dot dr, dV को इंटीग्रेट कर दो, dV को आप इंटीग्रेट करोगे, हमने कहा ये रिजल्ट हमारे पास है dV is equal to minus E dot dr, integrating both sides E dot dr, इसका लिमिट ले लो इनिशियल पोटेंशियल फाइनल पोटेंशियल, इसका initial value R one R two, dV का इंटीग्रेशन क्या होता है, V होता है, V one to V two minus R one to R two E dot D R होगा। अब ये क्या होगा, final potential minus initial potential minus R one to R two E dot D R. मतलब क्या, dV is equal to या final potential minus initial potential is equal to E dot D R. इसका मतलब इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटीग्रेशन हो रहा है ओवर या अलोंग एक कर्व, डीआर कर्व को रिप्रेजेंट कर रहा है। समझ में आगे बात? तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, चलो यहां तक क्लियर है सबको। अब यहां पर ये ई डॉट डी आर है, तो इलेक्ट्रिक फील्ड का इंटीग्रेशन आपने किया अलोंग ए कर्व।
तो an integration along a curve, या कह सकते हो an integration of a point function along a curve is known as line integral. तो जब भी हम लोग इस इंटीग्रल फॉर्म में इलेक्ट्रिक फील्ड को लिखते हैं जिसमें lower limit suppose R1, upper limit R2, तो इसको कहते हैं line integral of electric field. समझ में आ गई बात? Line integral of electric field. तो लाइन इंटीग्रल का मतलब क्या हुआ? सिंपल लाइन इंटीग्रल का मतलब an integration of a point function along a curve is known as line integral, is known as line integral. समझ में आ गया बात या नहीं? बोलो, क्लियर है 100%? तो जब भी कहेगा कि show that difference in potential is equal to line integral of electric field, तो इतना आप डेराइव कर देंगे। क्लियर 100%? रिजल्ट हम लोग देखो एक ही चीज पढ़ रहे हैं वहां से, dV is equal to minus E dot dr। इसी पर कितने प्रॉब्लम हो गए। अब इसको हम लोग इस फॉर्म में लिखते हैं कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम में। तो कार्टेशियन कोऑर्डिनेट सिस्टम का मतलब एक्स वाई जेड तीनों एक्सिस के along electric field vector quantity है उसका कंपोनेंट लेंगे। ठीक, तो dV is equal to minus E dot dr। ठीक, अब देखिए E के मैग्नीट्यूड, E के तीनों डायरेक्शन लिख दिए, इलेक्ट्रिक फील्ड का तीनों कंपोनेंट, I cap E x, J cap E Y, K cap E Z, dr displacement का भी तीनों एक्सिस में, I cap dx plus J cap dy plus K cap dz, I dot I one, J dot J one, K dot K one, क्या रिजल्ट आ जाएगा? Minus E x D x minus E Y D Y minus E Z D Z. आ गया रिजल्ट, क्लियर। अब इसका मतलब है कि यहां पर electric field in x direction क्या लिखा जाएगा, कंपेयर करो, E x is equal to minus dV by D x, E Y is equal to minus dV by D Y, E Z is equal to minus dV by D Z.
इसका मतलब एक्स डायरेक्शन में फील्ड निकालना है तो पोटेंशियल को एक्स के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर देंगे, लेकिन लिखने का जो वे होगा हमेशा पार्शियल डिफरेंशियल के फॉर्म में होगा। अब यहां पर ये दोनों डी में डिफरेंस है, ये differentiation of potential with respect to x है। और ये जो डेल्टा है, डेल्टा कितने तरीके से लिखा जाता है पता है ना? आप लोग सारे मैथ्स के स्टूडेंट हो, कितने तरीके से डेल्टा लिख सकते हो? देखो ध्यान से, ये डेल ऑपरेटर कहलाता है, इसको हम लोग नेवला भी कहते हैं, और वो गांव वाला नेवला नहीं है। इसको लिखा जाता I cap del by del x, J cap del by del y, K cap del by del z, del operator. और ये डेल्टा ऐसे भी लिखा जाता है, और ये डेल्टा ऐसे भी लिखा जाता है। ये होता है स्मॉल चेंज को रिप्रेजेंट करने वाला, इंक्रीमेंट हो डिक्रीमेंट हो। यदि क्वांटिटी डिक्रीज कर रहा है तो डेल्टा एक्स से माइनस करते हैं, इंक्रीज कर रहा है तो डेल्टा एक्स से प्लस करते हैं। और इस डेल्टा को कहते हैं पार्शियल डिफरेंशिएशन। अब पार्शियल डिफरेंशिएशन का मीनिंग समझोगे, बहुत इजी है। यदि मान लो कि यहां पर कोई फंक्शन दे रखा है एक्स वाई जेड के फॉर्म में, और इसको हमको डिफरेंशिएट करना है only with respect to x, तो सिर्फ एक्स का होगा, वाई जेड रिमेन अनचेंज्ड। फिर यदि इसको वाई के रिस्पेक्ट में करना है तो सिर्फ वाई का होगा, x z remain unchanged. Z के रिस्पेक्ट में करना है तो सिर्फ जेड का होगा, एक्स वाई रिमेन अनचेंज्ड। अभी सिखाएंगे भी। तो ये समझ में आ गया? इस तरह से हम लोग यूज करेंगे, यही फॉर्म यूज करना है। अब देखिए इससे रिलेटेड एक प्रॉब्लम भी सिखाते हैं आपको, बहुत इंटरेस्टिंग प्रॉब्लम है। देखिए ऐसे क्या लिखा, पोटेंशियल कितना है, स्पेस में दे रखा है एक्स वाई जेड के फॉर्म में, ठीक। अब देखिए हम लोग बनाएंगे पोटेंशियल ए, ए कांस्टेंट क्वांटिटी है जिसका वैल्यू 10 यूनिट दे रखा है, जो भी एसआई यूनिट हो जाए। और राइट साइड में क्या क्वांटिटी है भाई, एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स।
क्या करना है हमको, क्या फाइंड करना है? इलेक्ट्रिक फील्ड का मैग्नीट्यूड। क्या बताए? इलेक्ट्रिक फील्ड का एक्स कंपोनेंट पहले निकालेंगे, वाई निकालेंगे, जेड निकालेंगे। एक्स कंपोनेंट क्या कहता है भाई? Minus del V by del x. गौर से देखो, सिर्फ हम लोग इस क्वांटिटी में एक्स का करेंगे और बाकी क्वांटिटी रिमेन अनचेंज्ड। गौर से देखो, बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है। माइनस टेन तो मल्टीप्लिकेटिव फैक्टर है, वैसे ही लिख दिया। पहले वाले फंक्शन में एक्स का डिफरेंशिएशन कितना होता है? वन, एक्स के रिस्पेक्ट में। तो y क्या रह गया? अनचेंज्ड। तो वन इंटू वाई ये वाला हो गया। इसमें कोई एक्स है नहीं तो जीरो। सेकेंड वाले में आ जाओ, z इंटू वन, समझ में आ गया? तो क्या आया? Minus ten y plus z. अब क्या क्या वैल्यू दे रखा? Y का वन और z का वन। तो electric field in x direction minus ten, y का वैल्यू वन, z का वैल्यू वन, कितना आ गया? Minus twenty newton per coulomb. देखो x का वैल्यू आ गया, समझ में आ गया हंड्रेड परसेंट। चलो जल्दी से y का बता दो, अब बिना देखे जल्दी से। इसी में माइनस टेन, y का वन, क्या बच गया? x। चलो इसमें z हो गया और इसमें नो y। x का वैल्यू देखो कितना है, z का वैल्यू कितना? वन, माइनस ट्वेंटी आ गया। चलो ई जेड जल्दी से बताओ, आर्यन बताओ जल्दी से। इसमें जीरो प्लस वाई एक्स कितना आ गया? Minus ten, one plus one आ गया समझ में, तीनों का मैग्नीट्यूड आ गया। अब ये वैल्यू हम लोग इलेक्ट्रिक फील्ड तीनों डायरेक्शन में मिल गया। अब तीनों डायरेक्शन में जब मिला तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर फॉर्म में कैसे लिखते हैं, तीनों वैल्यू मिल गया।
तो इलेक्ट्रिक फील्ड वेक्टर फॉर्म है E X I cap, E Y J cap, E Z K cap. X कितना आया? Minus twenty I cap, minus twenty J cap, K cap. Magnitude जल्दी से बता दो भाई। अंडर रूट आई के कोफिशिएंट का होल स्क्वायर, तो माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर, माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर, माइनस ट्वेंटी का होल स्क्वायर कितने आ गए भाई? Four hundred plus four hundred plus four hundred, twelve hundred. कितना हो गया रूट इसका जल्दी से बता दो अप्रोक्सीमेटली, जल्दी से। अरे इतना सब लोग मोबाइल यूज करते हो तो अभी तक में तो स्क्वायर रूट निकाल लिया होता। अरे कैलकुलेटर क्या, सीधा आप गूगल पे जाओ, स्क्वायर रूट ऑफ ट्वेल्व हंड्रेड लिखो तो कितना क्या आ रहा है, अप्रॉक्स थर्टी फाइव आ गया आंसर देखो, यूनिट न्यूटन पर कूलम हो गया। आया समझ में? क्या कहीं डिफिकल्टी है? वही फॉर्मूला यूज हो रहा है। अब आ जाए नेक्स्ट, इलेक्ट्रिक कंजर्वेटिव। दो तरह का फोर्स होता है, कंजर्वेटिव, नॉन कंजर्वेटिव। कंजर्वेटिव का मीनिंग होता है कि amount of work done in a closed path is zero. इसका मतलब ये डिपेंड करता है इनिशियल और फाइनल। वैसे फोर्स को कंजर्वेटिव फोर्स कहते हैं, like gravitational force, elastic force, electric force, magnetic force, these are the conservative force. ठीक, अब जिस फोर्स के लिए या जिस फोर्स के एप्लीकेशन से amount of work done in a closed path non-zero means it does not depend upon initial and final position. It depends on the path followed by the particle, known as non-conservative force.
तो जितने भी अपोजिट नेचर के फोर्स हैं वो सारे नॉन कंजर्वेटिव हैं, like frictional force, viscous force, upthrust, ये जितने भी फोर्सेस हैं सारे नॉन कंजर्वेटिव हैं। इसका मतलब एक क्लोज पाथ के लिए ये क्या होना चाहिए, अमाउंट ऑफ वर्क जीरो होना चाहिए। ठीक, तो डेफिनेशन तो यही हो गया कि conservative field is defined as the field in which work done is zero in a complete round trip and the kinetic energy remains unchanged. ठीक, अब इसको प्रूफ करने के लिए हम लोगों ने एक फील्ड पैटर्न लिया। इस फील्ड में एक पाथ को फॉलो कर रहे कि एक चार्ज पार्टिकल मूव कर रहा from A C B D होते हुए ए पर आया। इसका मतलब ए से स्टार्ट किया और फाइनली ए पर आया। इनिशियल और फाइनल पाथ कोइंसाइड कर रहा है, इसका मतलब है कि एक क्लोज्ड लूप को फॉर्म कर रहा है। ठीक, अब ये हमने कंसिडर कर लिया कि चार्ज पार्टिकल क्यू मूव कर रहा है in the field, then amount of work हम लोगों ने क्या लिखा है, Q into E dot A B लिखा है ना, अभी पढ़ा है। ठीक, तो यहां पर E dot A B, A B का मतलब डिस्प्लेसमेंट, तो कहां से कहां तक हो गया ये, हम यदि ए से बी टोटल क्लोज पाथ को हम लोग ले लें, इनिशियल और फाइनल कोइंसाइड कर जाए तो उस कंडीशन में क्या आ जाएगा, या यहां पर सिंपल आप ए सी बी ये पूरे पाथ को ऐसे भी लिख सकते हो। इसको आप सिंपली ए बी नहीं लिख करके डी आर भी लिख सकते हो या डी एस भी लिख सकते हो। तो यहां पर ये क्या बन जाएगा, जीरो। तो फाइनली आप कैसे लिखेंगे, displacement along a close path zero. तो अमाउंट ऑफ वर्क क्या हो गया, जीरो। ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि work done by the electric field on a charge particle, ठीक, moving along any close path is zero, that is electric field is conservative in nature. आ गया समझ में? क्लियर 100%? कोई कंफ्यूजन? तो ये हम लोगों ने यहां तक का टॉपिक कंप्लीट कर लिया। अब हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसके आगे बढ़ेंगे और ये electric field due to dipole next class के लिए। तो कल के लिए होमवर्क भी है कि आप लोग डाइपोल, क्वाड्रुपोल ये सब पढ़ के आएंगे। तुमको क्लियर है? कहीं कोई डाउट? साहिल बैकअप भी एक तरह से थोड़ा सा हो गया, पढ़ोगे तो हो जाएगा, जितना वीडियो इधर का देखोगे तो हो जाएगा। ठीक है, चल गुड।
तो होमवर्क याद है ना सबको?